नमस्कार दोस्तों, पाउन वाग एकडेमी में आपका स्वागत है आज का हमारा टॉपिक है एंगल्स एंड पेर अफ एंगल्स तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, पाउन वाग एकडेमी पर आपका स्वागत है मैच्स के वीडियोज, मोटिविशनल वीडियोज और जनल नारिच के वीडियोज देखने के लिए प्लीज सब्सक्राइब पाउन वाग एकडेमी दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो जो लोग हमारे सब्सक्राइबर है उन सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप बैल आइकन को किलिक कीजे क्योंकि अगर आप बैल आइकन को क्लिक नहीं करते हैं तो आपको हमारे चैनल्स के नोटिफिकेशन स नहीं मिलेगे जब भी मैं नए वीडियो दालूँगा आपको कोई मैसेज नहीं आएगा तो प्लीज आप बैल आइकन को क्लिक कीजे क्योंकि उसी से मैं जो भी वीडियो आपके लिए अप्लोड कर रहा हूं उससे आपको मैसेज आएगा So don't forget to click the bell आइकन आज का हमाना topic है angles and pair of angles अभी angles की जब हम बात करते हैं हम angles हम पहले से पढ़ रहा है हमारे previous classes में हमने angle पढ़ा है पर what is angle? Angle क्या होता है? When two rays start with the same initial point they form an angle Means क्या? देखे जैसे मेरे पास suppose ये एक ray है This is ray OA ओके यहाँ अगर देखे हम तो O is the initial point of this ray This arrow is showing कि ये infinite टक जा रही है Okay and that is why we cannot measure the length of the ray तो जब क्या होता है कि जब दो rays एक ही point से एक ही initial point से start होती है Like ये एक initial point है ये suppose O है और यहाँ एक point है A तो एक OA ray है और एक OB ray है अगर ये दोनों ray एक ही point से start होती है तो ये बनाती है angle तो ये जो initial point है जिसे हम ray में initial point केते है और जब ये दो rays एक साथ आ गई एक ही initial points से आ गई तो ये जो point है जिसको हम initial point केते हैं लेकिन वो angle में होता है उसका vertex ये होता है angle का vertex OA और OB क्या है ये है arms of the angle OA और OB OA और OB they are the arms of the angle so what is the name of this angle इस angle का नाम क्या है इस angle का नाम है we can write that ये है angle AOB ये जो है ये angle का symbol है या आप इसे angle BOAB लिख सकते हैं name of vertex इसका vertex क्या है इसका vertex है point O तो आप यह लिखे point O is the vertex of angle AOB आगे बात आती है write the names of its arms arms कोन सी है जैसे के मैंने आपको बता इसके arms क्या है arms है इसकी ray OA and ray OB ये दो इसकी arm से देखिए ये OA और OB मिलकर ये angle बना रही है vertex क्या है point O आगे है writer names of the points marked on its arm अब इसके arm के ओपर कौन से point mark करके रखे देखिए यहाँ पर है point A और यहाँ है point B तो इसका answer यहाँ आ जाएगा point A और point B okay तो इस तरह से हमने angle देखा कि angle किस तरह से बनता है यह पता होना बहुत जरूरी है this is the basic thing angle का जो starting होता है angle की definition से when two rays start from the same initial point they form an angle यह हो गया angle A O B या B O A O इसका vertex है इसकी arm से O A and O B and कौन से कौन से points इसके arms के ओपर the point A and point B they are on the arms of the angle okay so इस तरह से अभी हमने angle देखा अब हम आगे देखते हैं कि angle में interior part और exterior part कौन सा होता है कौन सा जो भाग है जो जिसे हम interior कहेंगे कौन सा जो part है उसे हम exterior कहेंगे interior and exterior part of the angle here I have put some points this side also this side also and even here also okay तो interior part कौन सा होता है angle का okay the area or the part which is in the arms of the angle okay यह definition आपको book में नहीं दिये okay ऐसा part जो दोनों arms के बीच में आए okay the part which comes in in the arms of the angle that part तो यह देखो यह angle है this is the angle and this part this the whole part this part is called the interior part और जो part बाहर है this part यह है exterior part आपको मेरे screen पर एक इमेज दिखरी होगी जिसमें मैंने आपको बता है कि interior part कौन सा है देखें मैंने color करके बता है उसको shed करके बता है interior part और exterior part को भी मैंने shed करके बता है तो इस तरह से interior part अंदर वाला होता है और exterior part बाहर वाला होता है the part which is in the arms of the angle is called the interior part and the part which is not in the arms of the angle okay means they are outside the arms of the angle they are the outside of the angle that is called the exterior part of the angle अब देखें यहां पर मैंने कुछ points लिखके रखे है points in the interior of an angle इस angle के interior में कुणसे कुणसे points है देखें यह इसके arm के उपर है R इसके arms के उपर है इसके arm के उपर है यह सारे arm के उपर है तो अंदर कुणसे कुणसे part है यह part है तो यह point कुणसे कुणसे है वो है point J देखें पहला वाला point point J फिर है point S okay point S फिर है पॉइंट P, फिर है पॉइंट F और D, तो इस तरह से यह जो पॉइंट है, they are in the interior of the angle, कौन से-कौन से, एक यह पॉइंट है, यह पॉइंट है, दो, कितने हुएंट है, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, तो इस तरह से यह सारे points, they are in the interior of the angle, now here, the points in the exterior of angle, जो points है, exterior में कौन से-कौन से, देखिए, U है, X है, T है, उसके बाद O है, G, K, okay, so right here, यहां से शुरू करते हैं, point U, okay, point U, उसके बाद है, point X, फिर है, point T, okay, फिर है, point E, फिर है, point K, और फिर है, point G, तो these are the points, okay, अब क्या बता रहा है हो, points on the arms of the angle, arms के उपर कौन से point है, देखिए, arms के उपर आपको कौन से-कौन से point दिख रहे है, point A दिख रहा है, R दिख रहा है, M है, N है, V है और B है, okay, तो we will write here, these points which are on the arms, like, पहला point लिख लेते है, point M, फिर है, point R, फिर है, point A, okay, point A, फिर है, point N, फिर है, point V, और फिर है, point B, तो इस तरह से, ये interior और exterior, जो angle का जो part है, वो आपको clear हुआ होगा, और जो point, जो points arms के ऊपर है, वो भी आपको clear होगे, ये कोई बहुत difficult नहीं है, बहुत simple है, सिर्फ इसको ध्यान से एक बार देखिए, तो आपको clear हो जाता है, और वैसे भी जो diagram में आपको बताया है, उस diagram के मदद से आपको easily वो समझ जाएगा कि side में कौन सा part interior है, कौन सा exterior है, और मैं तो सीधा-सीधा बहुत हो आपको, कि ये हमारा हाथ है, इस हाथ को आप ऐसा कीजे, या फिर आपकी जो fingers है, इनको ऐसा कीजे, तो इस fingers के बीच का ये जो part है, वो interior में है, और ये जो part है this part is the exterior part of the angle, okay, अब हम आगे बढ़ते हैं, अब देखते है, adjacent angle क्या होता है, I have drawn one angle here, और मैंने उनके नाम लेक्के रहे, कौन से कौन सा angle है, angle AOB, angle BOC, और ये पूरा angle AOC, okay, इस पूरे का नाम है, एक angle AOB, AOC है, और मैंने बीच में से एक OE draw कर लिए है, तो दो मेरे पास इस adjacent angle क्या होता है, कि if two angles है, common vertex, देखे, इन दोनों angle की, कौन से कौन सा angle, angle AOB और angle BOC, common vertex है, point O, ये दोनों में common, AOB में भी vertex O है, और BOC में भी vertex O है, okay, अगला point है, common arm, uncommon arm, देखे, ये वाली arm जो है, वो angle AOB में भी है, और वो बीच में भी है, तो एक common arm है, okay, और अगला बोलन देखे, इसका interior यहाँ है, ये वाला पार्ट इसका interior है, और इसका interior ये वाला पार्ट है, तो इनके interior अलग-अलग हो, इन में एक arm common हो, और इनका vertex common हो, तीन point ध्यान रतना है, when two angles है, when two angles है, common vertex, a common arm, and separate interior, then they are called adjacent angle, तो यहाँ angle कौन से कौन से adjacent है, वो देखते हैं, मैंने आप आपको नाम अल्रेडी बता दिये हैं, लेकिन फिर भी angle AOB, देखे, एक angle AOB है, एक angle BOC है, और एक angle AOC है, तो AOB और BOC, ये दोनों के दोनों adjacent angle है, ये दोनों adjacent angle है, ये दोनों adjacent angle है, they are adjacent angle, because, see, तीनों के तीनों point इसमें follow हो रहा है, मतलब कौन से वाले, common vertex से देखो, दोनों common vertex OS में आ रहा है, उसके वाले common arm, देखे, ओ भी दोनों में आ रहा है, और separate interior है, उनका interior भी separate है, तो ये दोनों angle AOB and angle BOC are adjacent angles, ओके, अब बात आती है, कि, अब बात आती है, कि यहाँ पर angle AOC और BOC, ये adjacent angles है या नहीं, वो हम देखते हैं, देखे, angle AOC और BOC, इन में क्या है, देखे, इन दोनों में common vertex है, AOC में भी, AOC में भी O vertex है, और BOC में भी O vertex है, तो ये common vertex हो गया, पहला point इसमें follow हो रहा है, common आप देखे, AOC में OC और BOC में OC, तो OC दोनों में है, ये भी हो गया, अगला point क्या है separate interior, देखो इसके interior में BOC का interior भी आ रहा है, तो फिर ये दोनों जो है, वो adjacent angles नहीं होंगे, ये होंगे, ओकि मतलब तीनों point उसमें follow होना चाहिए, when two angles है, a common vertex, one common arm, and separate interior, then they are called adjacent angles, तो इस तरह सी है adjacent angle, I hope आपको ये clearly समझा होगा, अगर आपके निमान में और question को हमें काम करते हैं, हम यहाँ पर angle AOC और angle AOB को भी check करके देखते हैं, AOC और AOB, देखो, AOC ये पूरा वाला, और AOB ये छुटा वाला, तो यहाँ पर, O common है, O A common है, पर फिर वही बात आती है कि इनका, देखे, AOC का और AOB का interior एक हो जा रहा है, तो interior separate हमको चाहिए, इसके लिए वो चलता नहीं, तो इसके जब भी कोई angle ऐसे बने, मतलब एक दूसरे के पोडोस में बने, adjacent angle मतलब क्या जो एक दूसरे के पोडोस में बनते हैं, मतलब देख सकते हैं, जहां पर कि उनका common, एक दिवाल एक common है, दोनों गहरों के बीच में, और दोनों गहरों के interior अलग अलग है, तो इस तरह से हम उनके interior को separate कर सकते हैं, ओके, तो आई होप आपको ये adjacent angle भी clear हुआ हुआ, अब हम आगे आते हैं, हम शुरू करते हैं हमारा practice set 15, practice set 15 का जो first question है, first question कोई बहुत difficult नहीं है, हमने already उस type का हमारा जो, जब मैंने आपको interior exterior समझाया, तो interior exterior उसको कर सकते हैं, second question को हम करते हैं, ये हमारा question second है, we have to mention all the adjacent angles, question क्या देखर है, name the pair of adjacent angles in the figure given, ओके, ये दो हमारा पास diagram है, इन दोनों में हमको adjacent angle बताने हैं, तो हम adjacent angle के नाम यहां से पहले से पहले figure से शुरू करते हैं, देखिए, ये दोनों, अगर angle हम देखें, तो इन दोनों में, ये दोनों angle में, angle B and C, and angle C and A, ये दोनों के दोनों जो हैं, एक ये angle और एक ये angle, इन में common vertex है, that is point N, इन में एक common arm है, that is N, C, और इनके interior भी अलग-अलग है, उसी तरह से, ये दो angle, एक ये angle और एक ये angle, ये भी दोनों क्या है, ये दोनों भी adjacent angles है, तो angle C, N, A, and angle A, N, B, और अगला, थर्ड वाला, ये जो ये वाला जो angle है, ये वाला, और ये वाला angle, ये दोनों भी adjacent angle है, कि अभी देखिए, आप उनके interiors अलग-अलग बन रहे हैं, इसका interior इदर है, इसका interior इदर है, common vertex भी है, और common arm भी है, यहां भी वही था, ओके, तो इनके नाम हम लिख लेता है, angle A and B, and angle B and C, तो इस तरह से इसके तो हमने सारे लिख लिख लिए, बाकी दूसरे नहीं है, ओके, हम यहां पर जो भी हमने पूरे के पूरे लिख लिख लिए, यहां adjacent angle की अगर हम बात करें, तो यहां सिर्फ एक ही pair बनता है, और वो है, ये दोनों का, देखे, angle PQT and angle PQRY, देखे, Q common vertex, PQ common arm और इनके interior देखो, यह separate है, इसके interior इधर है, इसके interior इधर है, तो separate interior होने के कारण, हम इनको ही लिख सकते हैं, बाकी दूसरों को नहीं लिख सकते हैं, अभी आपके मन में question आएगा, common arm यहाँ पर है, और separate interior भी है, ठीक है, ये दोनों angle नहीं होगे, because इनके common vertex नहीं है, देखे, interior अलग-अलग है, एक common arm भी है, लेकिन उससे कुछ नहीं होता, vertex common नहीं है, तो यहाँ पर सिर्फ एक ही pair है, यहाँ तीन pair है, कि जो adjacent angle के तीन-तीन अलग-अलग pairs बनते हैं आप अगला जो question है, वो अब हम करते हैं, उसको भी आप देख लिजे, और उसके बाद मैं आपको एक worksheet देने वाला हूँ, उस worksheet को आप solve कीजे, मेरे हर वीडियो में, जो हमारा 7th board का mathematics है, 7th का जो mathematics है, उसमें मैं आपको हर exercise में, हर practice set के साथ में, एक अलग से में worksheet देने वाला हूँ, क्योंकि हमारी जो book है, उसमें questions बहुत limited है, आपकी अलग से practice होना चाहिए, आपका match अच्छा होना चाहिए, और उसके लिए मैं हर, मेरे एक हर वीडियो में, एक worksheet का में एक link देता हूँ, मेरे description में, तो आप description में जाकर वो worksheet को download जरूर कीजे, बहुत simple type के questions होते हैं, बहुत कुछ difficult नहीं होता, आप उसको कर सकते हैं, and you can take the help of your parents also, after watching this video, they can help you, question 3 है, are the following pairs of angles, are adjacent angles, मिन्स हम यह बताना है कि, यह जो pair लिखे हैं, यह adjacent angle है या नहीं, and if they are adjacent angle, give reason, give reason क्या होगा, वही जो definition adjacent angle की है, कि these two angles है, common vertex, these two angles है, common arm and these two angles है, separate interior, अगर यह चीज़े इस तरह के pairs में होगी, तो वह interior और वह जो angles है, वह adjacent angles होगे, otherwise वह नहीं होगे, ओके, अब देखते हैं, अगल PMQ, देखिए यह वाला angle, मैं इसको highlight करता हूँ, थोड़ा clear समझ में आएगा आपको, PM की यह वाला angle, और RMQ, देखिए, RMQ, यह देखिए, मुझे बता ही, यह दोनों angle अलग है या नहीं, देखिए, यह पूरा angle है, यह वाला, और यह ही यह वाला, इसमें M common vertex है, MQ common arm है, और देखो, इसका interior यह side में है, और इसका interior यहाँ पर है, तो फिर यह दोनों angle होंगे, adjacent angles, यह है adjacent angles, आप इसको adjacent angles कह सकते हैं, तोड़ा में दो लाइन कीतलों आपको problem नहीं है, so this pair is the adjacent angle because फिर आप definition में इसको लिख सकते हैं, RMQ, RMQ और SMR, मैं अब इसको highlight करता हूँ, RMQ, जो हम already highlight कर चुके हैं, RMQ और SMR, SMR यह वाला part, देखो, यह वाला, और यह पूरा वाला, RMQ और SMR में, RM जो है वो common है, दोनों जगा पर है, vertex भी common है, लेकिन इनका interior देखो, यह दोनों का interior separate नहीं है, इसके interior में यह आ रहा है, तो these are not the adjacent angle, the pair of adjacent angle, फिर है, RMS, मतलब यह वाला angle, और RMT, RMT, RMS और RMT, यह भी नहीं होगा, क्योंकि वही बात आ रही है, interior angle की, और फिर बात है, SMT की, SMT यह वाला angle, और RMS, RMS, yes, यह हो सकत, होगा यह, यह SMT यह वाला angle, और RMS यह वाला angle, RMS और SMT, यह दोनों अलग-अलग है, इनका vertex एक है, इनके arms common है, एक arm common है, और उनका interior separate है, तो इसके लिए, मतलब यह वाला होगा, तो इस तरह से हमने आज practice set 15 solve की है, आप अब जो अलग से मैंने वर्क्षीट देखे रखी, आप उसको solve कीजिए, उसकी help से आपका यह topic बहुत clear हो जाएगा, आपका math strong होगा, देखते रहे पावनवाग academy, और अगर आप हमारे subscriber हैं, तो bell icon को click कीजिए, क्योंकि अगर आप bell icon को click नहीं करते हैं, तो आपको notification नहीं मिलेगी नई videos की, तो please click the bell icon, देखते रहे पावनवाग academy, अपने दोस्तों से भी share कीजिए, धन्यवाद.